हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम सीखेंगे InsertionSort. InsertionSort एक सॉर्टिंग टेक्निक है जो बहुत सिंपल है। अब आप प्लेन कार्ड से खेलते हो तो वो प्लेन कार्ड्स जैसे है, आपके पास सपोज सात प्लेन कार्ड है, पहले प्लेन कार्ड को रेफरेंस लेके आप अरेंज करते हो वो प्लेन कार्ड को। जितने प्लेन कार्ड छोटे हैं वो लेफ्ट साइड जाएँगे, जितने बड़े हैं वो राइट साइड जाएँगे। ऐसे ही InsertionSort भी काम करता है। जो छोटे वैल्यूज है उसको लेफ्ट साइड डालेगा एक के रेफरेंस में और बड़े वैल्यूज को राइट साइड डालेगा। ये वीडियो में हम देखेंगे InsertionSort, इसका एल्गोरिदम और फिर कंपेयर करेंगे बबल सिलेक्शन के साथ। आगे देखते हैं InsertionSort is called in place sorting algorithm. उसको इन प्लेस क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें अलग से कोई स्पेस नहीं लगता, जो एरे है उसी में वैल्यूज कंपेयर करके वो सॉर्ट करता है। It builds final sorted array taking one item at a time. हर बार वो एक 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 वैल्यू को चेक करता है अपने एरे में और सॉर्टेड एरे और अनसॉर्टेड एरे में डिवाइड करता है। वो बहुत कम एफिशिएंट है, बहुत लेस एफिशिएंट है अगर डेटा आपका बड़ा है। छोटा डेटा है, डेटा का साइज सिर्फ 100 एलिमेंट है तो ये एल्गोरिथम चल सकता है, ये सॉर्टिंग टेक्निक चल सकता है। और कोई एक्स्ट्रा डेटा स्ट्रक्चर नहीं लगता इसके लिए, जैसे कि MergeSort में लगता है, अलग से एरे लगता है, वैसा कोई चीज़ यहाँ पे नहीं लगता। InsertionSort में जो आपका एरे है उसी में वो कंपैरिजन करके वो डेटा को सॉर्ट करता है। It is used when data sets are relatively small, जैसे कि मैंने बताया छोटे डेटा के साथ बहुत अच्छे से चलता है और जब ज़्यादातर डेटा सॉर्टेड हो वो टाइम पे InsertionSort यूज़ करना बर-, बराबर है। अभी उसका एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने ये एग्जाम्पल लिया हुआ है, आठ एलिमेंट्स लिए हुए हैं एरे में। अब ये वैल्यूज़ को हमें सॉर्ट करना है। पहले हम बोलेंगे हमारे पास एक भी वैल्यू सॉर्टेड नहीं है और आठ है वो अनसॉर्टेड वाले पार्ट में देखेंगे। उसके बाद हम कंसिडर करेंगे, जैसे मैंने बताया प्लेन कार्ड्स में फर्स्ट, फर्स्ट कार्ड है उसको आप समझो कि सॉर्टेड है और उसके रेफरेंस में लेफ्ट और राइट अरेंज करते जाओ। वैसे ही यहाँ पे करेंगे, 15 वाले वैल्यू को कंसिडर करेंगे वो सॉर्टेड है और बाकी के उसके रिस्पेक्ट पे सॉर्ट करेंगे। आगे देखते हैं 15 और 20, 20 से कंपेयर करेंगे, सो, 20 बड़ा ही है तो सॉर्टेड को एक इंडेक्स आगे जाने देंगे। ऐसे ही हम सॉर्टेड और अनसॉर्टेड में डिवाइड कर रहे हैं, इसका मतलब है हम सिर्फ दो वेरिएबल मेंटेन कर रहे हैं, एक वेरिएबल जो लास्ट इंडेक्स के सॉर्टेड पे पॉइंट करेगा और एक वेरिएबल जो फर्स्ट इंडेक्स के अनसॉर्टेड पे पॉइंट करेगा। अभी जब हम कंपेयर करेंगे वैल्यू 10, तो 10 को कंपेयर करेंगे पहले 20 के साथ, उससे छोटा है तो 20 को एक एरे एक ब्लॉक आगे शिफ्ट करेंगे, जैसे कि यहाँ पे इमेज में दिख रहा है, और देखेंगे कि अगर 10 यहाँ पे फिट हो सकता है, नहीं, पर 15 भी उससे बड़ा है तो 15 को भी शिफ्ट करेंगे राइट साइड में ताकि 10 के लिए जगह बन सके और 10 को वहाँ पे जो एम्प्टी प्लेस है, एम्प्टी स्लॉट बन गया, उसके लिए वहाँ पे शिफ्ट कर देंगे। सो, हर बार हम जब कंपेयर करते हैं, अगर एलिमेंट छोटा लगता है तो हमें बार बार वो राइट साइड एलिमेंट्स शिफ्ट करना पड़ता है। सो, उतना timecomplexity ज़्यादा होता है, उतना टाइम ज़्यादा लगता है। सिर्फ कंपैरिजन को छोड़ के एलिमेंट शिफ्ट करने को भी टाइम लगता है। नाउ 30 जब आता है तो 30 इज ग्रेटर देन 20, तो सिर्फ ये सॉर्टेड वाला एक आगे मूव हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा है। सिमिलरली 50 के लिए भी कोई शिफ्टिंग का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, सिर्फ एरे आगे बढ़ जाएगा। नाउ व्हेन वैल्यू इज 18, जब भी 18 आता है तो हमें तीन एलिमेंट्स को शिफ्ट करना पड़ेगा 18 का जगह बनाने के लिए। सो, उसके लिए 50, 30 और 20 हर बार वो कंपेयर करते जाएँगे, जब भी बड़ा मिलेगा हम लोग उसको शिफ्ट करेंगे एंड हम लोग जगह बना देंगे अपने नए एलिमेंट के लिए। ऐसे ही 5 के लिए हमें ये सब एलिमेंट शिफ्ट करने पड़ेंगे ताकि हम सबसे पहली जगह पे 5 के लिए जगह बना पाए। एंड 45 के लिए सिर्फ एक ही बार शिफ्ट करना पड़ेगा, so as to have the array sorted. अभी देखो हमारा पूरा एरे सॉर्ट हो चुका है। Let us have a look at C code for InsertionSort. ये बहुत सिंपल कोड है। यहाँ पे हम लोग i इक्वल टू 1 से लेके n, क्योंकि हमें फर्स्ट से लेके लास्ट एलिमेंट तक जाना है, इसीलिए हम ये, अ, लूप लगा रहे हैं। एक टेम्पररी वेरिएबल लिया जिस पे हम लोग ए ऑफ आई का वैल्यू मूव करेंगे, जब जो कि वो अपना फर्स्ट एलिमेंट होगा जिससे हम कंपेयर कर रहे हैं। उसके बाद मैंने और एक लूप लगाया हुआ है जो क्या करता है, सिर्फ शिफ्ट करता है वैल्यूज को राइट साइड में। ये राइट साइड शिफ्ट करने के लिए ये पर्टिकुलर कोड यूज किया हुआ है, a of J plus one equal to A of J. हर बार जब तक जगह नहीं मिलता अप्रोप्रिएट तब तक we will just shift elements to right by one place. जब भी जगह मिल गया तो यहाँ से ब्रेक कर देंगे using this else part, and break होने के बाद जब भी फॉर लूप के बाहर आते हैं तो we will be out of this J for loop. J for loop के बाहर आने के बाद जो टेम्पररी में हमने ए ऑफ आई का वैल्यू जो स्टोर किया हुआ था वो स्टोर कर देंगे कहाँ पे, जहाँ पे हमने जगह बनाया है at A of J plus one. Looking at timecomplexity, best case के लिए timecomplexity order of n है, बाकी दोनों केसेस के लिए timecomplexity is order of n square.
क्यों एन स्क्वायर है? क्योंकि हमें टाइम लगता है कंपैरिजन में और हमें टाइम लगता है शिफ्टिंग में। बेस्ट केस तभी होगा जब हमें कोई शिफ्टिंग का ज़रूरत नहीं होगा, सिर्फ हम लोग कंपेयर करेंगे वैल्यूज़ को और सॉर्टेड वाला पॉइंटर एक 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 आगे बढ़ता जाएगा। तो इसी वजह से बेस्ट केस का complexity is order of n, जबकि बाकी दोनों केसेस में हमें बहुत शिफ्ट करना पड़ेगा, एन स्क्वायर तक हो जाएगा। हो सकता है हर बार हर एक एलिमेंट शिफ्ट करना पड़े। अगर पूरा एरे रिवर्स वैल्यू से सॉर्टेड है तो वो बनता है वर्स्ट केस, और वो केस में हमें पूरा एरे हर एलिमेंट के लिए शिफ्ट करना पड़ेगा। इसी वजह से उसका timecomplexity बनता है ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। अभी देखते हैं कंपैरिजन BubbleSort और SelectionSort के रिस्पेक्ट में। सो, BubbleSort और SelectionSort को देखते हैं साथ में InsertionSort के साथ, तो timecomplexity एवरेज और वर्स्ट केस का सेम ही है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है। जबकि बेस्ट केस का timecomplexity देखें तो BubbleSort और InsertionSort का ऑर्डर ऑफ एन है, जबकि SelectionSort का ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है। ये तीनों ही इन प्लेस सॉर्टिंग algorithms है, मतलब कि उसके लिए कोई एक्स्ट्रा जगह नहीं लगेगा, जो आपका एरे है उसी में कंपेयर होता जाएगा, उसी में सॉर्ट होता जाएगा। इसी वजह से स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है ऑर्डर ऑफ वन, कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लगेगा। Thank you. हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम सीखेंगे InsertionSort. InsertionSort एक सॉर्टिंग टेक्निक है जो बहुत सिंपल है। अब आप प्लेन कार्ड से खेलते हो तो वो प्लेन कार्ड्स जैसे है, आपके पास सपोज सात प्लेन कार्ड है, पहले प्लेन कार्ड को रेफरेंस लेके आप अरेंज करते हो वो प्लेन कार्ड को। जितने प्लेन कार्ड छोटे हैं वो लेफ्ट साइड जाएँगे, जितने बड़े हैं वो राइट साइड जाएँगे। ऐसे ही InsertionSort भी काम करता है। जो छोटे वैल्यूज है उसको लेफ्ट साइड डालेगा एक के रेफरेंस में और बड़े वैल्यूज को राइट साइड डालेगा। ये वीडियो में हम देखेंगे InsertionSort, इसका एल्गोरिदम और फिर कंपेयर करेंगे बबल सिलेक्शन के साथ। आगे देखते हैं InsertionSort is called in place sorting algorithm. उसको इन प्लेस क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें अलग से कोई स्पेस नहीं लगता, जो एरे है उसी में वैल्यूज कंपेयर करके वो सॉर्ट करता है। It builds final sorted array taking one item at a time. हर बार वो एक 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 वैल्यू को चेक करता है अपने एरे में और सॉर्टेड एरे और अनसॉर्टेड एरे में डिवाइड करता है। वो बहुत कम एफिशिएंट है, बहुत लेस एफिशिएंट है अगर डेटा आपका बड़ा है। छोटा डेटा है, डेटा का साइज सिर्फ हंड्रेड एलिमेंट है तो ये एल्गोरिथम चल सकता है, ये सॉर्टिंग टेक्निक चल सकता है।
और कोई एक्स्ट्रा डेटा स्ट्रक्चर नहीं लगता इसके लिए, जैसे कि MergeSort में लगता है, अलग से एरे लगता है, वैसा कोई चीज़ यहाँ पे नहीं लगता। InsertionSort में जो आपका एरे है उसी में वो कंपैरिजन करके वो डेटा को सॉर्ट करता है। It is used when data sets are relatively small, जैसे कि मैंने बताया छोटे डेटा के साथ बहुत अच्छे से चलता है, और जब ज़्यादातर डेटा सॉर्टेड हो वो टाइम पे InsertionSort यूज़ करना बर, बराबर है। अभी उसका एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने ये एग्जाम्पल लिया हुआ है, आठ एलिमेंट्स लिए हुए हैं एरे में। अब ये वैल्यूज़ को हमें सॉर्ट करना है। पहले हम बोलेंगे हमारे पास एक भी वैल्यू सॉर्टेड नहीं है और आठ है वो अनसॉर्टेड वाले पार्ट में देखेंगे। उसके बाद हम कंसिडर करेंगे, जैसे मैंने बताया प्लेन कार्ड्स में फर्स्ट, फर्स्ट कार्ड है उसको आप समझो कि सॉर्टेड है और उसके रेफरेंस में लेफ्ट और राइट अरेंज करते जाओ। वैसे ही यहाँ पे करेंगे, 15 वाले वैल्यू को कंसिडर करेंगे वो सॉर्टेड है और बाकी के उसके रिस्पेक्ट पे सॉर्ट करेंगे। आगे देखते हैं 15 और 20, 20 से कंपेयर करेंगे, सो 20 बड़ा ही है तो सॉर्टेड को एक इंडेक्स आगे जाने देंगे। ऐसे ही हम सॉर्टेड और अनसॉर्टेड में डिवाइड कर रहे हैं, इसका मतलब है हम सिर्फ दो वेरिएबल मेंटेन कर रहे हैं, एक वेरिएबल जो लास्ट इंडेक्स के सॉर्टेड पे पॉइंट करेगा और एक वेरिएबल जो फर्स्ट इंडेक्स के अनसॉर्टेड पे पॉइंट करेगा। अभी जब हम कंपेयर करेंगे वैल्यू 10, तो 10 को कंपेयर करेंगे पहले 20 के साथ, उससे छोटा है तो 20 को एक एरे एक ब्लॉक आगे शिफ्ट करेंगे जैसे कि यहाँ पे इमेज में दिख रहा है, और देखेंगे कि अगर 10 यहाँ पे फिट हो सकता है नहीं, पर 15 भी उससे बड़ा है तो 15 को भी शिफ्ट करेंगे राइट साइड में ताकि 10 के लिए जगह बन सके और 10 को वहाँ पे जो एम्प्टी प्लेस है, एम्प्टी स्लॉट बन गया उसके लिए वहाँ पे शिफ्ट कर देंगे। सो, हर बार हम जब कंपेयर करते हैं अगर एलिमेंट छोटा लगता है तो हमें बार बार वो राइट साइड एलिमेंट्स शिफ्ट करना पड़ता है। सो, उतना timecomplexity ज़्यादा होता है, उतना टाइम ज़्यादा लगता है। सिर्फ कंपैरिजन को छोड़ के एलिमेंट शिफ्ट करने को भी टाइम लगता है। नाउ 30 जब आता है तो 30 इज ग्रेटर देन 20, तो सिर्फ ये सॉर्टेड वाला एक आगे मूव हो जाएगा जैसे कि यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा है। सिमिलरली 50 के लिए भी कोई शिफ्टिंग का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, सिर्फ एरे आगे बढ़ जाएगा। नाउ व्हेन वैल्यू इज 18, जब भी 18 आता है तो हमें तीन एलिमेंट्स को शिफ्ट करना पड़ेगा 18 का जगह बनाने के लिए। सो, उसके लिए 50, 30 और 20 हर बार वो कंपेयर करते जाएँगे, जब भी बड़ा मिलेगा हम लोग उसको शिफ्ट करेंगे एंड हम लोग जगह बना देंगे अपने नए एलिमेंट के लिए। ऐसे ही 5 के लिए हमें ये सब एलिमेंट शिफ्ट करने पड़ेंगे ताकि हम सबसे पहली जगह पे 5 के लिए जगह बना पाए। एंड 45 के लिए सिर्फ एक ही बार शिफ्ट करना पड़ेगा so as to have the array sorted. अभी देखो हमारा पूरा एरे सॉर्ट हो चुका है।
Let us have a look at C code for insertion sort. ये बहुत सिंपल कोड है। यहाँ पे हम लोग i equal to one से लेके n, क्योंकि हमें फ़र्स्ट से लेके लास्ट एलिमेंट तक जाना है, इसीलिए हम ये लूप लगा रहे हैं। एक टेम्पररी वेरिएबल लिया जिस पे हम लोग ए ऑफ़ आई का वैल्यू मूव करेंगे, जब जो कि वो अपना फ़र्स्ट एलिमेंट होगा जिससे हम कंपेयर कर रहे हैं। उसके बाद मैंने और एक लूप लगाया हुआ है जो क्या करता है, सिर्फ़ शिफ्ट करता है वैल्यूज़ को राइट साइड में। ये राइट साइड शिफ्ट करने के लिए ये पर्टिकुलर कोड यूज़ किया हुआ है, a of j plus one equal to a of j. हर बार जब तक जगह नहीं मिलता अप्रोप्रिएट तब तक we will just shift elements to right by one place. जब भी जगह मिल गया तो यहाँ से ब्रेक कर देंगे using this else part, and break होने के बाद जब भी फॉर लूप के बाहर आते हैं तो we will be out of this j for loop. J for loop के बाहर आने के बाद जो टेम्पररी में हमने ए ऑफ़ आई का वैल्यू जो स्टोर किया हुआ था वो स्टोर कर देंगे कहाँ पे, जहाँ पे हमने जगह बनाया है at a of j plus one. Looking at timecomplexity, best case के लिए timecomplexity order of n है, बाकी दोनों केसेस के लिए timecomplexity is order of n square. क्यों एन स्क्वायर है? क्योंकि हमें टाइम लगता है कंपैरिजन में और हमें टाइम लगता है शिफ्टिंग में। बेस्ट केस तभी होगा जब हमें कोई शिफ्टिंग का ज़रूरत नहीं होगा, सिर्फ हम लोग कंपेयर करेंगे वैल्यूज़ को और सॉर्टेड वाला पॉइंटर एक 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 आगे बढ़ता जाएगा। तो इसी वजह से बेस्ट केस का complexity is order of n, जबकि बाकी दोनों केसेस में हमें बहुत शिफ्ट करना पड़ेगा, एन स्क्वायर तक हो जाएगा। हो सकता है हर बार हर एक एलिमेंट शिफ्ट करना पड़े। अगर पूरा एरे रिवर्स वैल्यू से सॉर्टेड है तो वो बनता है वर्स्ट केस, और वो केस में हमें पूरा एरे हर एलिमेंट के लिए शिफ्ट करना पड़ेगा। इसी वजह से उसका timecomplexity बनता है ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। अभी देखते हैं कंपैरिजन BubbleSort और SelectionSort के रिस्पेक्ट में। सो, BubbleSort और SelectionSort को देखते हैं साथ में InsertionSort के साथ, तो timecomplexity एवरेज और वर्स्ट केस का सेम ही है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है। जबकि बेस्ट केस का timecomplexity देखें तो BubbleSort और InsertionSort का ऑर्डर ऑफ एन है, जबकि SelectionSort का ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर है। ये तीनों ही इन प्लेस सॉर्टिंग algorithms है, मतलब कि उसके लिए कोई एक्स्ट्रा जगह नहीं लगेगा, जो आपका एरे है उसी में कंपेयर होता जाएगा, उसी में सॉर्ट होता जाएगा। इसी वजह से स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी है ऑर्डर ऑफ वन, कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लगेगा। Thank you.